Hi guys, welcome back to my channel. So आज मैं आप लोगों के साथ एक makeup look शेयर करने जा रही हूँ और ये जो makeup लुक है ये आप लोग मेरे brush challenge वाले वीडियो में ऑलरेडी देख चुके हो। सो, कैसा लग रहा है ये makeup लुक? अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और चलिए, अगर जानना चाहते हैं किस तरह से इस लुक को मैंने क्रिएट किया है तो हम लोग वीडियो में देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं टोनर यूज़ कर रही हूँ और सारी जो प्रोडक्ट मैं यूज़ करने वाली हूँ उनकी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप चेक कर सकते हो। तो सबसे पहले मैंने टोनर अप्लाई कर लिया है यहाँ पर। Then मैं अपने फेस पर एक क्रीम अप्लाई कर रही हूँ या मॉइस्चराइज़र आप अप्लाई कर सकते हो। तो गुड वाइब्स का ये डे क्रीम है, मैं इसी को अप्लाई कर रही हूँ। अच्छी तरह से स्प्रेड करते हुए हमें इसको अप्लाई कर लेना है और अपने फेस पर लगा लेना है। गर्मियों का टाइम है अभी, बट फिर भी मॉइस्चराइज़र जो है वो बहुत ज़रूरी होता है, तो मॉइस्चराइज़ जो है वो ज़रूर कीजिए। सी टी एम पी का जो प्रोसेस है वो ज़रूर कीजिए। Then मैं अप्लाई कर रही हूँ makeup प्राइमर। शुगर का makeup प्राइमर मैं यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी makeup प्राइमर अप्लाई कर सकते हो। makeup प्राइमर जो होता है वो आपके ओपन पोर्स पर एक लेयर बना देता है, जिससे जो आपका स्किन है वो बिल्कुल सॉफ्ट और स्मूथ हो जाता है और उसकी वजह से जो makeup होता है वो बहुत ही अच्छा लगता है और makeup जो है वो आपकी स्किन में नहीं जाता। तो इसलिए एक लेयर बन जाती है जिससे makeup आपकी स्किन को कोई नुकसान भी नहीं पहुंचाता है। तो makeup प्राइमर भी यूज़ करना चाहिए क्योंकि लॉन्ग लास्टिंग भी हो जाता है उसके थ्रू आपका makeup. Then यहाँ पर मैं पेन स्टिक यूज़ कर रही हूँ ओलिविया की और इसको बहुत ज़्यादा नहीं लगाया है मैंने, बहुत कम क्वांटिटी में लिया है। और जहाँ पर आपको कवरेज थोड़ा कम लग रहा है वहाँ पर आप री अप्लाई करके कवरेज जो है वो बिल्डअप भी कर सकते हो। Then यहाँ पर लॉरियल का मैट मैजिक कॉम्पैक्ट पाउडर मैं यूज़ कर रही हूँ और अपने फेस को सेट कर रही हूँ क्योंकि गर्मियों का टाइम है, फेस को सेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और यहाँ पर जो मैं makeup करने वाली हूँ वो बिल्कुल बहुत ही सिंपल है। अगर आप begginers हैं तो भी आप इस makeup को इजीली ट्राई कर सकते हो। बहुत ही सिंपल सा makeup है ये। और अभी हम लोग कॉन्टोरिंग कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर पाउडर कॉन्टोर यूज़ कर रही हूँ। ये makeup रेवोल्यूशन का कॉन्टोर पैलेट है। इसमें से एक डार्क शेड लेकर हम लोग अपने फेस को कॉन्टोर कर लेंगे। जहाँ जहाँ भी नीड है वहाँ पर हम इसको अप्लाई करेंगे। तो इसके थ्रू जो कॉन्टोरिंग है वो भी मैं कर चुकी हूँ। और उसके बाद हम लोग अप्लाई करेंगे ब्लश ब्लश। तो ब्लश के लिए यहाँ पर makeup रेवोल्यूशन का ही ब्लश पैलेट मैं यूज़ कर रही हूँ। इसमें से एक पिंक शेड लिया है मैंने, लाइट लाइट पिंक शेड, और इसको हम लोग अप्लाई कर लेंगे अपने फेस पर। तो ये सारी जो चीज़ें होती हैं makeup बेसिक्स, उस पर मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई है, सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे makeup से रिलेटेड। उसमें जो बेसिक चीज़ें होती हैं makeup की तो वो सारी आपको उस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, आप चेक कर सकते हो मेरे चैनल पर।
Then यहाँ पर मैं अप्लाई कर रही हूँ हाइलाइटर, और हाइलाइटर जो है वो मेरा फेवरेट पार्ट है अप्लाई करना, मतलब मुझे हाइलाइटर अप्लाई करना बहुत ज़्यादा पसंद है, तो हाइलाइटर भी मैंने अप्लाई कर लिया है। Then यहाँ पर मैं लास्ट में कर रही हूँ आई makeup. तो आई makeup के लिए मैंने हुडा ब्यूटी का पैलेट लिया है, ये एक ड्यूप है हुडा ब्यूटी का। इसमें से एक मैंने ब्राउन शेड लिया है और इसको मैं अपने क्रीज लाइन पर अच्छी तरह से ब्लेंड करते हुए अप्लाई कर लूँगी। पूरी आइज़ पर ही मैंने इसको लगाया हुआ है, क्रीज लाइन पर और पूरी आइज़ पर, मतलब आईलिड पर भी हम लोगों को इसको अप्लाई कर लेना है। Then यहाँ पर कोई लाइनर नहीं लगा रही हूँ मैं, कोई काजल भी नहीं लगाने वाली हूँ। जस्ट जो ये हुडा ब्यूटी का पैलेट है उसमें से ब्लैक शेड मैंने लिया है और उसको एक लाइनर की तरह स्मच कर लिया है मैंने अपने आइज़ में। तो आ, अपने आईलिड पर भी और लोअर लैश लाइन के पास भी मैंने इसी जो ब्लैक शेड है उसको स्मच कर लिया है, तो वो एक लाइनर का इफेक्ट दे रहा है और ये बहुत ही अच्छा लगता है ये लुक। आप नॉर्मली भी इसको डेली डेली बेसिस पर भी कैरी कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने सिंपल सा आई makeup किया है। आईब्रोज़ को मैंने फिल कर लिया है और फॉल्स आईलैशेस भी मैंने लगा ली है और मैंने मस्करा जो है वो भी यूज़ कर लिया है। आपको सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप चेक कर सकते हो। Then यहाँ पर लिपस्टिक अप्लाई करी हूँ, ए डी एस का बहुत ही प्यारा सा न्यूड शेड है और बहुत ही अच्छा लगता है ये अप्लाई करने के बाद। तो यहाँ पर makeup फिनिश होता है और makeup रिवोल्यूशन के makeup फिक्सर से मैंने इसको सेट कर लिया है। सो गाइज़, इस तरह से इस लुक को मैंने कंप्लीट किया है। एसेसरीज़ जो है वो मैंने पहन ली है, तो इस तरह से ये लुक कंप्लीट होता है यहाँ पर। I hope आप लोगों को ये makeup लुक पसंद आया होगा। अगर आपको makeup पसंद आया है तो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है गाइज़, तो वीडियो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिए। मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thanks for watching and love you all.